हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं 67th BPSC के बारे में। हम लोग जानते हैं 67th BPSC का प्रीलिम्स जो है वो 30 सितंबर को हो चुका है, 30/9/2022 को हो चुका है एग्ज़ाम। और उसके नेक्स्ट यानी 1/10/2022 यानी 1 अक्टूबर को इसका ऑफिशियल आंसर की भी आ गया। ऑफिशियल आंसर की आने का मतलब हो गया कि आप समझ सकते हैं कि बीपीएससी काफ़ी तेज़ी से अपना एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाना चाहती है और इसमें डिले नहीं करना चाहती है। तो अगर हम लोग इसके कैलेंडर को भी हम लोग देख लें तो ये 15 अक्टूबर तक पॉसिबिलिटीज़ है कि 15/10/2022 तक हो सकता है इसका रिजल्ट प्रीलिम्स को पब्लिश भी कर दे। ठीक है, पब्लिश कर देगा तो कुछ लोगों का सिलेक्शन होगा और कुछ लोगों का नहीं होगा। ऑब्वियसली चूँकि कंपटीशन है तो सभी लोगों का तो सिलेक्शन संभव नहीं है। उसके बाद में आपको मेंस में तुरंत लगना होगा। जो क्वालिफाई कर गए हैं वो मेंस में लग जाएंगे, मेंस में लग जाएंगे क्योंकि आपके पास समय बहुत कम रहेगा, क्योंकि इसकी चांसेज है कि दिसंबर में मेंस हो जाएगी, लास्ट दिसंबर तक। तो आपके पास समय की बहुत कमी है। ऐसे में आपको 2 से 2.5 महीना यानी 60 या 90, 60 या मान के चलिए कि आपको पास 80 दिन है। 80 दिन में से आप 60 दिन ही मान के चलें कि आप रिगरस तैयारी करेंगे और 20 डेज है, किसी न किसी वजह से आप डिस्टर्ब होंगे और थोड़ा सा पढ़ाई स्लो भी होगा। लेकिन आप अगर 60 दिन का दिमाग में रखते हैं कि हमको इसमें रिगरस स्टडी चाहिए, मतलब आपके पास समय की बहुत कमी है। ऐसे में आपको क्या चाहिए? ऐसे में एक वेल प्लान चाहिए आपको। पहला कि अच्छा वेल प्लानिंग चाहिए, कैसे आप इसको तैयारी करेंगे। दूसरा चीज़ है कि आपको कंटेंट अच्छा से मिलना चाहिए, कहाँ कहाँ से आपको मटेरियल, कहाँ कहाँ से क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगा, वो एक अच्छा सटीक होना चाहिए। और तीसरा, टाइम मैनेजमेंट ज़रूरी है। टाइम मैनेजमेंट करने के लिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। ये तीन चीज़ जो है ये मूल तत्व है मेंस के लिए। और ये मेंस अभी के समय खासकर देखा जाए तो ये तीनों को आपको अच्छा करने के लिए समय की भी कमी है। तो ये तीनों चीज़ को अगर आप कर लेते हैं तो मेंस आपके हाथ में चलाएगा। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, वो बात करने जा रहे हैं कि जो हिस्ट्री का है, जो हमारा बीपीएससी का GS 1 में हमारा हिस्ट्री पूछा जाता है, तो हिस्ट्री में जो क्वेश्चन का पैटर्न उसको देख के हम लोग क्या समझ सकते हैं। तो हम लोग उसको एक एनालिसिस किए हैं। एनालिसिस कहने का मतलब है कि उसको हम लोग समझे हैं कि क्वेश्चन कैसे हो सकता है। हिस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप कुछ चीज़ों को अगर बेसिक चीज़ों को अगर समझ लेंगे, गांठ बांध लेंगे तो आपको हिस्ट्री बहुत सिंपल है और हिस्ट्री सभी लोग बनाते हैं। बहुत ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, बहुत ज़्यादा इसमें इंटेलिजेंसी की ज़रूरत नहीं पड़ती। सिंपल कंटेंट आता है, सिंपल मटेरियल है, सिंपल इन्फॉर्मेशन है, आपको उसको बस पुट करते चला जाना है। तो हिस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा मतलब दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपके इसका सारा मटेरियल आपको हर जगह मिल जाएगा, यानी हिस्ट्री बहुत ही ईजी अवेलेबल है सभी जगह पर। हम लोग उसमें हिस्ट्री में भी छांट के देखते हैं कि कौन कौन से सेक्शन है जिससे कि क्वेश्चन आता है और उस सेक्शन को हम लोग कर लेते हैं। उसके आधार पर हम लोग कुछ टॉपिक को यहाँ पे हम लोग डिसाइड किए हैं।
पहला सेक्शन में देखें कला और संस्कृति। कला एवं साहित्य से एक क्वेश्चन हमेशा रहता है, उसमें से मोस्ट जो इम्पोर्टेंट वो रहता है मौर्य कला। मौर्य कला के कई पहलू होते हैं, उन सब पहलू के बारे में आप अच्छा से पढ़ लें। उसके बाद में पटना कलम भी इंपॉर्टेंट है और पाल कला, ये तीन से एक कला लगभग रहता है, यानी हर साल अभी देखा जाए जो रिसेंट ट्रेंड है, हर साल क्वेश्चन एक रहता है। नेक्स्ट में देखें तो आता है जनजातीय विद्रोह। तो ट्राइबल मूवमेंट भी या तो कंटिन्यू या तो अल्टरनेट, मतलब ट्राइबल मूवमेंट भी लगातार रहता है, इस चीज़ को आपको मान के चलना है। ट्राइबल मूवमेंट में जो इम्पोर्टेंट है, पहला संथाल विद्रोह, दूसरा बिरसा आंदोलन और तीसरा हो गया अन्य जनजातीय आंदोलन। मतलब जनजातीय आंदोलन का क्या उद्देश्य था, क्या कारण था, क्या प्रभाव हुआ इस आंदोलन का हमारे देश की आज़ादी में इनकी क्या भूमिका रही। तो ये जनजातीय विद्रोह में तीनों इंपॉर्टेंट है, संथाल विद्रोह, बिरसा आंदोलन और जनजातीय आंदोलन, जो उनका मुख्य उद्देश्य क्या था। उसके बाद में हम लोग देखें तो उसके बाद में आता है स्वतंत्रता आंदोलन, सॉरी उसके पहले आता है किसान आंदोलन। किसान आंदोलन से भी एक क्वेश्चन रहता है और मोस्टली किसान आंदोलन से जो क्वेश्चन रहता है वो चंपारण सत्याग्रह से ही कहीं न कहीं से रिलेट करके रहता है। इसका अलग अलग नाम दे दिया जाता है, 1917 का विद्रोह कर देगा, सत्याग्रह कर देगा, या गांधी का पहला सत्याग्रह कर देगा, या फिर स्वामी सहजानंद का इसमें कंट्रीब्यूशन और मजदूर वर्ग का या फिर किसानों का क्या इस देश की आज़ादी में योगदान रहा। तो इस सबसे संबंधित यानी घुमा फिरा के क्वेश्चन एक लगभग किसान आंदोलन से रहेगा ही। कहा जाता है कि गांधीयन एरा का बिहार से ही शुरुआत हुआ था चंपारण सत्याग्रह के द्वारा। नेक्स्ट में देखिए स्वतंत्रता आंदोलन। स्वतंत्रता आंदोलन में भारत छोड़ो आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट है और दूसरा है 1857 का विद्रोह। भारत छोड़ो आंदोलन को एक बढ़िया से आप कंटेंट तैयार करिए, उसको कई पहलू पर तैयार कर लीजिए। और भारत छोड़ो आंदोलन का अच्छी बात है, इसको पॉइंट वाइज आप बहुत बढ़िया से लिख सकते हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन अगर आ गया इत्तेफाक से, आप उसको बनाने के लिए तैयार हैं, तो अगर पॉइंट वाइज लिखे हुए हैं तो बहुत अच्छा से आप इसमें स्कोर कर सकते हैं। 1857 का जो विद्रोह है उसमें मेन कारण पूछा जाता है, परिणाम पूछा जाता है और फिर आगे आने वाले आंदोलन के लिए कैसे प्रेरणा स्रोत रहा है। 1857 का विद्रोह, क्या ये राष्ट्रीय आंदोलन था, राष्ट्रीय विद्रोह था नहीं था, देश की आज़ादी में क्या इसकी भूमिका थी, उससे संबंधित रहेगा। वीर कुंवर सिंह का जो योगदान है बिहार में वो किस प्रकार था, ये सबसे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक विचार में देखें तो आजकल ये भी बहुत स्टैंडर्ड का एक क्वेश्चन होता है, टैगोर, नेहरू और गांधी। गांधी, नेहरू, टैगोर का जो विचार है और एवं उनका क्या योगदान है, टैगोर का साहित्य और इस देश के जो अलग अलग उनके विचारधारा थे, जैसे राष्ट्रवाद पर उनका एक विचार था, तो उसके बारे में आप इसको जानकारी रख सकते हैं। ये तीनों का जो गांधी, नेहरू, टैगोर, तीनों को विचार को आप अच्छा से इसको पढ़ लीजिएगा और कंटेंट तैयार कर लीजिएगा।
फिर एक आता है पाश्चात्य शिक्षा, वेस्टर्न एजुकेशन की बात करता है। तो वेस्टर्न एजुकेशन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। इसी में हम लोग और भी ऐड कर सकते हैं, कभी कभी जाति से भी संबंधित, जाति, जनगणना, ये सब से संबंधित क्वेश्चन पूछता है। हालांकि हम लोग इसको मिसलेनियस कैटेगरी में रखे हैं, तो वेस्टर्न शिक्षा को हम लोग रख लेते हैं। मिसलेनियस कैटेगरी में हम लोग कहते हैं कि जाति जनगणना हो गया, जाति की भूमिका, फिर दूसरी बात है राजनीति, बिहार की राजनीति या फिर अभी तक का जो प्रीवियस राजनीति कैसा था, और फिर इसमें जनगणना, और फिर इसके अलावा गांधी जी के विचार क्या थे, गांधी जी का अहिंसा के बारे में क्या कहना था, गांधी जी का जो हमारा ग्रामोद्योग है उसके बारे में क्या कहना, इन सब के चीज़ों के बारे में उनका जो विचार है वो इसमें आ जाता है। तो इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि इतना टॉपिक अगर आप कवर कर लेते हैं तो आपको हिस्ट्री में क्वेश्चन कहीं से नहीं छूटेगा और आप बहुत अच्छा स्कोर कर लेंगे बिना किसी परेशानी का। तो पहला सेक्शन जो आप gs का तैयारी करेंगे तो GS 1 में पहला सेक्शन आप हिस्ट्री से ही करेंगे। अभी जो हम लोग स्टार्ट किए हैं, जो test series स्टार्ट किए हैं, तो test series में भी हम लोग पहला जो हिस्ट्री सेक्शन से ही करेंगे। हिस्ट्री के कई एंगल, कई पहलू को हम लोग टच करेंगे और उसके बाद में उस पर हम लोग क्वेश्चन जो है टेस्ट लिया जाएगा और फिर उसके बारे में आपको एक सजेशन भी दिया जाएगा कि आप इस तरह के आंसर लिखेंगे तो आप बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। Thank you.